Ghar Ka Vaidya channel में आज आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे पिप्पली की। हम बताएंगे कि पिप्पली के क्या फ़ायदे हैं, इसका कब सेवन करना चाहिए और किन-किन रोगों के इलाज में इसका प्रयोग किया जाता है। और अंत में हम आपको बताएंगे कि पिप्पली का उपयोग कब नहीं करना चाहिए, यानी इसके क्या नुकसान हो सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
यदि आपने पहले से इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें। उसके बाद बेल की घंटी को दबाएं, जिससे आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें।
सबसे पहले हम जान लेते हैं पिप्पली के अलग-अलग भाषाओं में पिप्पली को क्या बोलते हैं। संस्कृत में इसको पिप्पली ही बोलते हैं। हिंदी में पीपर, छोटी पीपल के नाम से जाना जाता है। मराठी में पिंपली बोलते हैं और गुजराती में लेंडी पीपर और बंगाली में पिपुल और अंग्रेजी में इसको लॉन्ग पीपर बोलते हैं और लैटिन में piper longum के नाम से जाना जाता है। आइए अब हम आपको बताते हैं पिप्पली के मुख्य मुख्य कौन से फ़ायदे हैं, किस किस रोग में इस्तेमाल होता है इसका। तो यदि शरीर में दर्द है तो इसमें इसका इस्तेमाल होता है। अगर आपके हार्ट कमज़ोर है तो उसमें इस्तेमाल होता है। दांत आपके आसानी से निकल आए, बच्चों के, बच्चों की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो उसके लिए पिप्पली का उपयोग होता है। पेट में कीड़े हैं, कीड़ों को मारने ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लीवर बढ़ गया है तो उसको ठीक करने में काम आता है। आमातिसार है यानी पेट संबंधित कोई समस्या है तो उसमें इस्तेमाल होता है पिप्पली। साइटिका को ठीक करने में होता है। और किसी महिला प्रसूता जो जिसके बच्चे जिसका बच्चा है छोटा, दूध नहीं हो रहा है तो उसको दूध के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बवासीर के इलाज के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आइए अब हम आप बात करते हैं इन घरेलू नुस्खों की जो उसके बारे में हमने आपको भी बताया है कि उसके लिए क्या करते हैं। सबसे पहला है शरीर का दर्द, यानी शरीर में अगर दर्द है तो पिप्पली को कैसे इस्तेमाल करें कि शरीर का दर्द कम हो जाए या गायब हो जाए। इसके लिए आपको चाहिए पिप्पली की जड़ का चूर्ण आधा चम्मच ले लीजिए और गर्म दूध या पानी के साथ इसका सेवन करें। तो यदि किसी अंग में या किसी भी शरीर के किसी भी पार्ट में दर्द हो रहा है किसी भी वजह से, तो इससे आराम मिलता है और साथ ही अच्छी नींद भी आती है। अच्छी नींद आने से तो वैसे भी बढ़िया आराम मिल जाता है।
अब हम बात करते हैं कि हृदय की दुर्बलता यानी हार्ट अगर आपका कमज़ोर है तो पिपली का कैसे इस्तेमाल करें। तो इसके लिए आपको चाहिए पिपली फल का चूर्ण एक ग्राम और उसको शहद में आपको मिलाना है। शहद में मिला करके डेली आपको इसका सेवन करना है। तो हार्ट अगर कमज़ोर है आपका तो वो ताकतवर बनेगा और कोलेस्ट्रॉल अगर शरीर में ज़्यादा है तो वो भी बैड कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करके उसको ठीक करती है। अब हम बात करेंगे कि बच्चों के अगर दांत नहीं निकल रहे हैं या दांत निकलने में दर्द हो रहा है तो उसके लिए क्या करें। इसके लिए आपको चाहिए पिप्पली का चूर्ण और बच्चों के मसूढ़ों पर उसको महीन चूर्ण को पिपली के फल का चूर्ण बना करके जो चूर्ण बनेगा उसके चूर्ण को बच्चों के मसूढ़ों में जहां दर्द हो रहा है, जो दांत निकलने वाला है, उसमें दो तीन बार अगर आप मलेंगे तो बच्चों का दर्द दूर हो जाएगा। अब हम ये बात करेंगे कि मोटापा को कैसे कम करते हैं पिपली के द्वारा। इसके लिए आपको चाहिए आधी ग्राम मात्रा में पिपली का चूर्ण। इसको शहद के साथ दिन में तीन बार अगर नियमित रूप से सेवन किया जाए तो पिपली के इस प्रकार के सेवन से मोटापा यानी जमा पेट में या किसी भी अंग में जमा चर्बी कम होने लगती है और वेट कम हो जाता है। हम अब बात करेंगे अगर बच्चों के या बड़ों के किसी के भी पेट में कीड़े हैं, किसी भी तरह के कीड़े हैं, तो उनको ख़त्म करने के लिए क्या उपचार अपना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए पिपली का चूर्ण आधा चम्मच और उसको आपको छाछ में यानी मट्ठे में डालकर सुबह रोज़ाना पीना है। मट्ठा लगभग एक गिलास यानी 200 या 250 एम एल के आसपास होना चाहिए। इसमें डालकर अगर आप डेली पीते हैं तो पेट के जो कीड़े हैं वो मर जाते हैं। हालांकि पिपली के साथ साथ इसमें छाछ का भी कुछ योगदान होता है। छाछ भी कीड़ों को मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हम बात करेंगे अब आमातिसार यानी पेट में जो गड़बड़ियां होती हैं, पेट में मरोड़ है, दर्द है, तो ऐसे में पिपली का उपयोग कैसे करेंगे। इसके लिए आपको चाहिए पीपल और छोटी हरड़, दोनों को बराबर मात्रा में आप मिलाकर पीसकर चूर्ण बना लें और फिर एक चम्मच की मात्रा में सुबह शाम गर्म पानी से सेवन करें तो पेट दर्द, मरोड़, चिकने व दुर्गंध युक्त दस्त से आराम मिलता है और बार बार दस्त लगते हैं उसमें भी आराम मिलता है। तो कहने का मतलब ये है कि पीपल और छोटी हरड़ का जो मिक्सचर है ये पेट के हर तरह की समस्याओं के लिए एक रामबाण इलाज की तरह है।
अब हम बात करेंगे साइटिका की, कि पिपली का साइटिका में कैसे सेवन किया जाता है, कैसे साइटिका का इलाज इससे किया जा सकता है, घर पर इलाज कैसे हो सकता है। इसके लिए आपको चाहिए पिपली का आधा चम्मच चूर्ण और उसके साथ चाहिए दो चम्मच अरंडी का तेल और इनको साथ में आप मिला लें। मिलाकर सुबह शाम अगर आप रोज़ाना सेवन करते हैं तो साइटिका का दर्द दूर हो जाएगा। साइटिका का दर्द वैसे बहुत ही खतरनाक होता है और यह दर्द बहुत परेशान करता है लोगों को, लेकिन यह प्रयोग, पिपली का यह प्रयोग इस रोग को जड़ से समाप्त करता है। हम अब बात करेंगे कि कैसे किसी महिला के अगर दूध नहीं उतर रहा है बच्चे को पिलाने के लिए तो इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है पिपली से। तो इसके लिए चाहिए पिपली का चूर्ण आधा चम्मच और शहद, इन दोनों को मिलाकर अगर सुबह शाम प्रसूता को दिया जाता है तो कुछ ही समय में यानी कुछ ही दिनों में यह दूध में वृद्धि करता है और उस प्रसूता को दूध होने लगता है। और इसी प्रयोग से यानी यही खाने से मलेरिया, श्वास रोग और दमा रोग, खांसी में भी लाभ मिलता है। यानी अगर कोई आधा चम्मच पिपली का चूर्ण और शहद का सेवन सुबह शाम करता है तो सांस से संबंधित रोग भी ठीक हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे बवासीर की। बवासीर का इलाज कैसे पिपली के द्वारा किया जाता है। इसके लिए आपको चाहिए पिपली का चूर्ण आधा चम्मच और उसमें इतनी ही मात्रा में जीरा, भुना हुआ जीरा चाहिए और थोड़ा सा सेंधा नमक। इन सबको मिलाकर छाछ यानी मट्ठे के साथ यदि सेवन किया जाए तो इस रोग में आराम मिलता है और पेट की गैस की तकलीफ भी इस सेवन से दूर हो जाती है। तो इस प्रकार आप ये इलाज कर बवासीर यानी पाइल्स का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। तो हमने आपको अभी बताया कि क्या फ़ायदे हैं पिपली के, लेकिन अब हम आपको बताएंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, क्या हानिकारक प्रभाव हैं, कब इसको नहीं लेना चाहिए। चूँकि पिपली की तासीर गर्म होती है, इसलिए गर्मी का अगर मौसम है तो आपको इसका सेवन अधिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत हानिकारक हो सकता है। और इसका सेवन अधिक मात्रा में भी लगातार बहुत दिनों तक नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस लगातार सेवन करने से कई प्रकार के दोष शरीर में उत्पन्न हो जाते हैं। इस प्रकार आपने जाना कि पिपली के कौन से फ़ायदे हैं और इसको विभिन्न भाषाओं में क्या बोलते हैं, और अंत में हमने आपको बताया कि इसका सेवन कब नहीं करना चाहिए। और यदि इसके अलावा और आप कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और आपको मैं उचित समय पर इसका जवाब दूंगा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को नीचे जो बटन दिया है उसमें क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिससे हमारे अगले वीडियो आपको मिलते रहेंगे आपके नोटिफिकेशन पैनल पर। धन्यवाद।